Do Pyaaza, उसके लिए कढ़ाई, उसके अंदर ऑयल, सारे whole spices and then onions को ऐड कर देना है। जैसे ही वो रिड्यूस होते हैं उसके अंदर गार्लिक एंड ग्रीन चिली को ऐड करना है। अरोमा आते ही टमेटोज को ऐड कर देंगे और फिर उसके अंदर सारे अपने पाउडर स्पाइसेस, आप चाहो तो कश्मीरी चिली पेस्ट को भी ऐड कर सकते हो। उन्हें अच्छे से कुक करना है, पानी डाल देना अगर लगे जल सकते हैं तो, एंड थोड़ी सी क्रीम फॉर द रिचनेस, आप चाहो तो इसे अवॉइड भी कर सकते हो। जब तक एक कुक हो रहा है तब तक एक पैन लेंगे, उसमें ऑयल एंड अपने paneer और अनियंस को लाइटली टॉस कर लेंगे। यहाँ पे कलौंजी का यूज होना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो एक डिफरेंट ही फ्लेवर देती है जो मेरे को बहुत पसंद आया था। जैसे ही paneer थोड़े से गोल्डन ब्राउन होते हैं इनको निकाल लेंगे, अपनी ग्रेवी को चेक करेंगे, वो अच्छे से रिड्यूस हो जाती है, तब इसके अंदर मैं वेजिटेबल स्टॉक ऐड कर रहा हूँ। आप चाहो तो पानी भी ऐड कर सकते हो। फिर अपने फाइनल स्पाइसेस को ऐड करना है, उसके अंदर अपना अनियन एंड paneer को ऐड कर देना है। आपका paneer Do Pyaaza तैयार है। I absolutely loved it. The best part was the use of kalonji, जो जनरली बिल्कुल यूज नहीं की जाती, लेकिन एक न्यू स्पाइस से मैं इंट्रोड्यूस कराया गया and I absolutely loved it. I am going to use it more often now. So I decided to make paneer.